हेलो फ्रेंड्स, आज की इस video के अंदर मैं आपको कॉलर वाला डिज़ाइन बनाना सिखाऊंगा, वो भी ये कंगूरे वाली लेस की मदद से, कि आप इसको किस तरीके से लगाएंगे जिससे कि डिज़ाइन बहुत प्यारा बने। तो दोस्तों इस डिज़ाइन को सीखने के लिए इस video को एंड तक देखिए, जिसकी मदद से आप बहुत आसानी से ये सीख जाएंगे। अब देखिए मैंने कॉलर वाला ये पीस कटिंग करा हुआ है, ये बैक वाला पल्ला है, ये फ्रंट वाला है। बैक वाले पल्ले को मैं सबसे पहले निकाल देता हूँ। फ्रंट वाले पल्ले में हम यहाँ पर देखिए एक ब्रॉड हमारा तीन इंच है। अब इसको हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर हम गले का डीप लेंगे साढ़े सात इंच, तो यहाँ से हम तिरछे में आठ इंच पे निशान लगा लेंगे। ये देखिए ये निशान हमारा आठ इंच पे ही आ रहा है। उसके बाद यहाँ पे सीधे में हम तीन इंच रखेंगे और इसको हम इस तरीके से देखिए हल्के राउंड वी शेप में देंगे, ठीक है, पूरा गोल नहीं करेंगे, और इसको हम इस तरीके से कटिंग कर लेंगे। अब दोस्तों ये कटिंग करने के बाद अब लेंगे दोस्तों हम अपनी बुकरम। तो हमारी देखिए बुकरम है, इसकी लेंथ हमने सत्रह इंच ली है, ठीक है, ये अठारह के आसपास है और ब्रॉड ने साढ़े नौ है। इसको हम ऐसे डबल में फोल्ड करेंगे। देखिए हमने डबल में फोल्ड कर लिया। डबल में फोल्ड करने के बाद इसको हम इस तरीके से रखेंगे। देखिए मैंने रख लिया सिंपल ऐसे ही, और इसको तकरीबन ऐसे आपको निशान लगा लेना हाले के बराबर। ये हमने दोस्तों निशान यहाँ पे लगा लिया, आप देख सकते हैं सेम ऐसे ही निशान आपको लगाना है। अब यहाँ पे गले का आपका डीप कितना था, तो दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ पे नाप लेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक तरीका और मैं आपको बता देता हूँ इसके अंदर, जैसे कि यहाँ पे हमारा तिरछे में आ रहा था तो हमने यहाँ पर इसको इस तरीके से निशान लगा लिया, ठीक है, ये निशान हमारा यहाँ तक आ गया। अब यहाँ से अपने गले का डीप नाप लें जो कि साढ़े सात है, तो हम इसको इस तरीके से आठ इंच पे निशान लगा लेते हैं। अब यहाँ पे दे देते हैं हम गले की सेफ। तो मैं जो सेफ देने वाला हूँ दोस्तों, वो सेफ देने वाला हूँ हल्की सी नीचे से इस टाइप में की होल की टाइप। तो देखिए इसको ऐसे करते हुए हम यहाँ पे लाके दोस्तों मिला देंगे तकरीबन आधा इंच की गैपिंग से। अब यहाँ पे हमें करना क्या है, तो दोस्तों ऊपर से तक यहाँ से आप लेंथ नाप सकते हो अगर चाहें तो। तो यहाँ से लेंथ में जो रख रहा हूँ इसके अंदर वो रख रहा हूँ दोस्तों साढ़े सात इंच। ये मैंने यहाँ पे लेंथ बना ली। अब लेंथ बनाने के बाद इसको हम करेंगे कटिंग। तो कटिंग बहुत ही ज़्यादा आसान है इसके अंदर। अब यहाँ पर जो हमने ये कटिंग करा था तो इसको सबसे पहले हम इस तरीके से गोलाई में इतना कटिंग कर लेंगे, सिर्फ इतना ही कटिंग कर लें, ठीक है। उसके बाद ये जो की होल हमने कटिंग किया था इसको हम इस तरीके से देखिए ऐसे कटिंग करेंगे और यहाँ पर इसको ऐसे मिला देंगे। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा ये कटिंग हो चुका गला, ये छोटा सा की होल है। लेकिन अभी हमें यहाँ पे क्या करना होगा, तो ध्यान से देखें, यहाँ पर हमें निशान लगाना है सवा इंच का। जैसे ये एक इंच है, इसमें तकरीबन सवा सवा इंच के आसपास हमको यहाँ निशान लगाना है। जैसे जैसे गले की शेप जा रही है इस तरीके से मैं निशान लगा लेता हूँ। और ये निशान लगाने के बाद अब जो नीचे की साइड में हम लगाएंगे तो दोस्तों नीचे की साइड में हम कर लेंगे इसको पौना इंच। देखिए यहाँ पर पौना इंच, यहाँ पे पौना इंच, और इसको हम इस तरीके से सीधा करेंगे, नीचे से सीधा हो जाएगा। और ये जो जो निशान है हमारा सवा इंच वाला, इसको हम अच्छी तरीके से सेव दे देंगे। आप देख सकते हैं हमने सेव दे दी। अब ये जो निशान है दोस्तों, इस निशान को ना हम ऐसे करके हम मिला लेंगे। ये हमने मिला लिया। अब इसी निशान पे हम कर लेंगे इसको कटिंग, पूरे पैटर्न को। तो देखिए हम इसे कटिंग करते हैं बिल्कुल अच्छी शेप के साथ। देखिए ऐसे कटिंग करते हुए आना है और इसको एक अच्छी सी शेप देते हुए नीचे तक दोस्तों बिल्कुल इक्वल कटिंग करते हुए आना है और इसको बिल्कुल सीधा कटिंग करके आप हटा दें। तो ये दोस्तों आप देखेंगे इस तरीके से आपका ये पैटर्न कटिंग हो जाएगा। आप इसे पेपर पेस्टिंग में भी कटिंग कर सकते हो। अब ये बनाया कैसे जाएगा इसके लिए मशीन पे चलते हैं और आपको बना के दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर जो है हमने कपड़े पे इसको देखिए यहाँ पे कच्ची सिलाई लगा दी इस तरीके से और सेंटर में भी कच्ची सिलाई लगाई जिससे हमारा बुकरम रुका रहे। और देखिए यहाँ पर हमने जो है इस तरीके से कट लगाए गोलाई में जिससे कि हम इसे अच्छी तरह फोल्ड कर पाएँ। अब देखिए हमें क्या करना होगा, सेम हमें बुकरम के बराबर इस कपड़े को फोल्ड करना है और यहाँ पे भी कच्ची सिलाई लगा के इसे फोल्ड करना है, पक्की सिलाई नहीं लगानी। तो देखिए इस तरीके से हम यहाँ पे फोल्ड करते रहेंगे और इस कच्ची सिलाई को लगाते रहेंगे। देखिए इस तरीके से तो हमारा कपड़ा बहुत फिनिशिंग के साथ फोल्ड हो जाएगा और इस सिलाई को हम बाद में खोलेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमें सिलाई लगानी है। तो देखिए सिलाई लगाते हुए आप इसको यहाँ पे उतार दें और जो भी फालतू कपड़ा होगा आप इसको इस तरीके से कैंची की मदद से कटिंग कर लेंगे। जैसे मैं कटिंग कर रहा हूँ सेम आपको ऐसे कटिंग इसको कर लेना है। तो दोस्तों देख सकते हैं आप जैसे हमने यहाँ पे इसे फोल्ड करा है सेम नीचे वाला और साइड में भी आप इसी तरीके से फोल्ड कर लें। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसको फोल्ड कर लिया और ऊपर की तरफ से हमने बिल्कुल बराबर कपड़े को कटिंग कर लिया। अब इसके बाद क्या करना है, हमें इसको ऐसे करना है सीधा। और जो लेस मैंने आपको शुरू में दिखाई थी वो लेस लेनी है दोस्तों। और आपको अब इस लेस को देखिए यहाँ से तकरीबन ऐसे रखना है और सिर्फ आपको ये इसके कंगूरे दिखाने हैं। अब मैं लगाऊंगा यहाँ पे सिलाई, इसको हम कंगूरे भी कहते हैं, ठीक है, और कई लोग समोसे वाली लेस भी कहते हैं, तो अपने अपने तरीके बोलने के। तो देखिए इसको इस तरीके से सिर्फ इतना इतना हिस्सा दिखा के जैसे जैसे शेप आपकी घूमेगी इसको घुमाते रहें और इस पर सिलाई लगाते रहें। जैसे मैं सिलाई लगा रहा हूँ सेम आपको ऐसे यहाँ पे सिलाई लगानी है। तो बहुत आराम से जो है आपकी ये लेस लग जाएगी पूरे उसमें और ये लेस बहुत आराम से हर गोलाई में घूम जाती है। तो मैं थोड़ी लेस आपको लगा के दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे ऊपर मैंने लेस लगाई है, आप देख सकते हैं इस तरीके से हमारी पूरी लेस लग जाएगी। इसी तरीके से आप पूरी लेस यहाँ पे लगा लें। तो देखिए मैंने पूरी लेस यहाँ पे लगा ली। अब इसको हम ऐसे करेंगे और हम अपने फ्रंट वाले हिस्से को लेंगे और बैक साइड से हमें गले को पलटना है। तो देखिए बैक पल्ले को हम करेंगे और बैक साइड से हमें सीधी तरफ पलटना होगा। तो उल्टी तरफ से हम देखिए गले को पहले ऐसे रखें, आप चाहे तो इस पर सिलाई भी डायरेक्ट लगा के इसको जमा सकते हैं, लेकिन मैं डायरेक्ट इसको सिलाई लगा के पलटने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पे अभी हल्का पक्का करूँगा, ठीक है। पक्का करने के बाद मैं अपने गले की पहले यहाँ पे सिलाई देखूँगा, क्रीज से क्रीज बिल्कुल मेरी आराम से मिल के आ गई है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर इसको डायरेक्ट सिलाई लगा लेता हूँ।
क्योंकि छोटा सा गला है तो आराम से बिना सिलाई के काम हो जाएगा। लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा आप लोगों को कि सिलाई ज़रूर लगाएं, क्योंकि ये किसी कस्टमर का नहीं है पीस, ठीक है। अगर उन्नीस बीस हो भी गया तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन आप लोग अपना कपड़ा बनाएं तो सेंटर सिलाई ज़रूर लगाएं। अब देखिए यहाँ पे हम सिलाई उतार देंगे और इसको सीधा कटिंग करेंगे और इसको भी हम गोलाई में ऐसे कटिंग करके इसके बीच में देखिए ऐसे कट लगाने हैं। ये कट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो ये कट हमें ऐसे लगाने होंगे। सेम हमें यहाँ पर भी ऐसे कट करना है और इसकी भी गोलाई में दोस्तों हमें कट लगाने हैं, क्योंकि गोलाई में अगर आप कट नहीं लगाओगे तो अच्छी गेटअप नहीं आएगी। अब इसको हम बाहर की तरफ देखिए ऐसे पलटेंगे और ऐसे पलटने के बाद इसके किनारे पे लगाएंगे हम सिलाई। ये देखिए इसको ऐसे पलट लिया हमने। अब इस पे लगा देंगे हम ऐसे सिलाई और ये शेप हमारी बहुत अच्छी तरीके से पलट जाएगी। देखिए अभी हमारे यहाँ पे देखिए दोस्तों सिलाई लगने के बाद तो ये इस तरीके से हमारा ऊपर पलट के आएगा, ठीक है। अब आपको यहाँ पे क्या करना है दोस्तों, सिंपल ये जो आपकी गोलाई में है इसको ऐसे सेट करना है और यहाँ पे सिलाई लगानी होगी। और मैं हाफ आपको जोड़ के दिखा देता हूँ। अब जो ये आपका उठ रहा है ये हिस्सा, ये सारा का सारा बैठ जाएगा इस सिलाई से जो मैं लगाने जा रहा हूँ। तो इसको एक बराबर ऐसे सेट करें और यहाँ पे सिलाई लगाएं। जहाँ से हमने लेस लगाई थी उसी के ऊपर एक सिलाई आएगी आपकी। और इसको बिल्कुल दोस्तों सेंटर से सेंटर मिला लें और सिलाई लगाते रहें। बस याद रखें कपड़े में किसी तरीके की झोल नहीं आनी चाहिए। बहुत बढ़िया तरीके से दोस्तों आपका ये बन जाएगा। तो देखिए इस तरीके से सिलाई लगाते हुए आना है। तो देखिए यहाँ पे हमने सिलाई लगा दी, ठीक है। जैसे हमने इधर का हिस्सा पूरा करा है सेम इधर भी सिलाई लगा के आप इधर वाले हिस्से को पूरा कर लें। तो देखिए यहाँ पर यहाँ पर जो हमने गले को अच्छी तरह सिलाई लगा दी, ये गला पूरा जम चुका है। अब हमें क्या करना है, हमें लेना अपना बैक वाला पल्ला। तो ये देखिए हमारा ये बैक पल्ला है। अब बैक पल्ले में हम क्या करेंगे, बैक पल्ले में हमें इंची टेप रखना है और तकरीबन एक से सवा इंच तक इसको ऐसे करके यहाँ पे देनी है हमें गोलाई, इस तरीके से। ये गोलाई देने से बहुत अच्छा कॉलर बनता है और इस कट पे हम इसको कटिंग कर लेंगे। अब इसको करेंगे ऐसे ओपन। ओपन करने के बाद यहाँ पे हम अपनी कंधी को जोड़ेंगे। तो देखिए इसको ऐसे रखना है कंधी को, ठीक है, ऐसे मिला के डबल में यहाँ लगानी सिलाई और उतार दें। फिर इसको एक सिलाई और लगाएंगे और इस, इस सिलाई से इसे पक्का करेंगे।
अब ये आपको हल्का हल्का जो भी यहाँ पे दिखे मार्जिन वगैरह इसको कटिंग कर लें तिरछे में और धागे को कटिंग कर लें। तो एक कंधी हमने जैसे जोड़ी है सेम आपको दूसरी कंधी भी जोड़ लेनी है। तो देखिए कंधी जोड़ने के बाद हमने एक बुकरम ली है। बुकरम को हम इस तरीके से देखिए डबल में करके यहाँ पे एक कच्ची सिलाई लगा देते हैं। मैं यहाँ पे एक नॉर्मल ऐसे गोलाई में कच्ची सिलाई लगा देता हूँ। यहाँ पे हम कॉलर को कटिंग करेंगे बुकरम का, ठीक है। आप चाहे तो पेस्टिंग वगैरह का भी कटिंग कर सकते हो, लेकिन मैं बुकरम यूज़ कर रहा हूँ। अब यहाँ पे हम बुक कर इसको कटिंग कैसे करेंगे, तो इसके लिए देखिए हमें अपना हाला नापना होगा। तो जो गला हमने पलटा था इस गले को ऐसे मिलाएंगे डबल में और इसको इस तरीके से पकड़ेंगे, ठीक है। ये सेंटर हो गया, सेंटर में कट ज़रूर लगाएं। ये हमने कट लगा दिया, इससे हमें पता रहेगा ये हमारा इसका सेंटर है हाले का, ठीक है। अब इसको हम इंची टेप से ऐसे नापेंगे, एक पैर के मार्जिन से चढ़ाएंगे तो एक पैर के मार्जिन से इसको ऐसे नापेंगे। तो ये टोटल में कितना आ रहा है दोस्तों, ये हमारा आ रहा है आठ इंच एक सूत, ठीक है, हल्का सा, या पौने आठ, आठ इंच मान लो आप, ये हमारा आठ इंच आ गया। अब हम इसे करेंगे कटिंग। तो कटिंग करने के लिए इसको हम पहले करेंगे इस तरीके से सीधा, ठीक है, और इसको हल्का हल्का ऐसे करके ऊपर की तरफ में राउंड लेते जाएंगे। ये हमने ऐसे कटिंग कर लिया, आप देख सकते हैं हमारा ये राउंड हो गया, ठीक है, ये पूरा राउंड हो गया। अब इसको क्या करना होगा, सिंपल दोस्तों, यहाँ पर हमें अपना हाला नापना होगा। तो हम इसे इंची टेप को ऐसे रखेंगे, ठीक है, इसके बराबर से ये हमने रख लिया और इंची टेप को एक बराबर घुमाते हुए, ठीक है, आठ इंच हमारा ये आ गया, इसको हम ऐसे निशान लगा देंगे। तो ये हमारा निशान लग जाएगा। एक बार और चेक कर लेंगे, तो यहाँ से इंची टेप रखेंगे और इसको गोलाई में नापेंगे। दोस्तों ये हमारा आठ इंच पूरा आ चुका है। अब कितना चौड़ा आपको कॉलर लेना है, तो दोस्तों यहाँ पर निशान लगा लें। मैं यहाँ पे लूँगा दोस्तों सवा इंच चौड़ा, इस तरीके से मैं यहाँ पे निशान लगा लेता हूँ। तो चलिए पूरा निशान गोलाई में आप इसको लगा लें। तो देखिए मैंने निशान लगा लिया, यहाँ पर हमने गोलाई दे दी है। अब इधर हम इसको इस तरीके से गोलाई में कटिंग करेंगे और निशान थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है, मोटा पतला चौक का, तो आपको बिल्कुल इक्वल इसे कटिंग कर लेना है निशान पर। और उसके बाद ये जो सिलाई हमने कच्ची लगाई है आप इसको भी खोल लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों हमने कॉलर कटिंग कर लिया। कॉलर कटिंग करने के बाद हमने कच्ची सिलाई खोल ली। अब दोस्तों हम लगाएंगे सिलाई। तो यहाँ पे देखिए हम पहले यहाँ पे भी कच्ची सिलाई लगाएंगे। तो ऊपर की तरफ से कपड़े को अच्छी तरह ऐसे रखना है और यहाँ पे एक पैर की कच्ची सिलाई लगानी है। ये सिलाई बाद में खोलनी पड़ेगी हमें, तो इसको इक्वल ऐसे मिलाते हुए सिलाई लगा देंगे। देखिए बिल्कुल इसी तरीके से जैसे मैं लगा रहा हूँ सेम ऐसे लगाते हुए यहाँ पे उतार दें। और उसके बाद ये वाला जो हिस्सा है इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे बिल्कुल बराबर से बुकरम के, और यहाँ पर भी हम एक कच्ची सिलाई लगा देंगे। इस सिलाई को भी हम बाद में खोलेंगे। तो देखिए इक्वल ऐसे फोल्ड करते रहें और ऐसे ऐसे दोस्तों सिलाई यहाँ पे कच्ची लगाते रहें और जो भी फालतू कपड़ा होगा इसे फोल्ड करने के बाद कटिंग कर लें। तो देखिए दोस्तों हमने यहाँ पर इसको पलट के फालतू कपड़ा कटिंग कर लिया। अब इसको हम ऐसे घुमाएंगे और नीचे की साइड से थोड़ी सिलाई लगाएंगे। सिलाई लगाने के बाद आपको वही लेस लेनी है जो हमने लेस लगाई थी, और इसको क्या करना है दोस्तों, इससे भी बिल्कुल सेम उसी तरीके से लगा देना है जैसे हमने पहले आपको लगा के दिखाया था। तो देखिए जैसे जैसे गोलाई घूमेगी हमें इस लेस को इस तरीके से पूरे कॉलर पे लगा लेना है। तो देखिए हम इसको पूरे कॉलर पे लगा लेते हैं इसी तरीके से।
तो देखिए दोस्तों यहाँ पे जो है हमने लेस को लगा दिया है। लेस लगाने के बाद एक कपड़ा और लेना है हमें, तो हमने एक कपड़ा ऐसे लिया, इसके ऊपर हमें रखना है अपने कॉलर को। तो देखिए हमें इस तरीके से कुछ रखना है और लेस आपकी इस तरीके से दिखेगी। अब हमें ऐसे करके जब कॉलर को रखेंगे तो इसको ऐसे करके यहाँ पे दोस्तों लगाएंगे हम सिलाई, और ये सिलाई लगेगी आपके बुकरम के बिल्कुल इस तरीके से किनारे पे, बुकरम पे चढ़नी नहीं चाहिए ये सिलाई, इस तरीके से हमें सिलाई लगानी है। और देखिए ऐसे सिलाई लगाते हुए यहाँ पे लाके दोस्तों आप इसको उतार दें। उतारने के बाद अब जो हमारा कॉलर है इसको हम एक पैर की मदद से इस तरीके से कटिंग करेंगे गोलाई में, और पूरे कॉलर को हम एक पैर की मदद से दोस्तों कटिंग करते जाएंगे। और फिर यहाँ पर भी दोस्तों हम गोलाई में घुमा देंगे इस तरीके से एक पैर का, और इस तरीके से कटिंग कर लेंगे। तो ये तो दोस्तों हमारा यहाँ पे कटिंग हो चुका एक पैर का। अब ध्यान से देखें दोस्तों, यहाँ पर हमारे को जो लेस बाहर निकल रही है इससे मतलब नहीं है, जो जिस पे सिलाई लगाई है उसके हिसाब से हमें तकरीबन एक पैर का मार्जिन कटिंग करना है, जो कि हमारा ये बैठ रहा है, ठीक है, बिल्कुल इसके बराबर। तो हम एक पैर के मार्जिन से इस कपड़े को पूरा कटिंग कर लेंगे। तो देखिए मैं कटिंग करता हूँ इसको, सेम आपको दिखा भी रहा हूँ। तो ऐसे ऐसे आपको आराम से दोस्तों कटिंग कर लेना है। ये हमने कटिंग कर लिया। कटिंग करने के बाद यहाँ पे कॉलर की गोलाई में हमें लगा लेना कट इस तरीके से। इससे कॉलर बहुत आराम से फिनिशिंग के साथ पलट जाएगा। अब ये जो कॉलर है इसको हम ऐसे डबल करेंगे और नीचे वाला जो कपड़ा है इसको एक बराबर ऐसे मिलाते हुए आएंगे और यहाँ पर लाने के बाद यहाँ पे लगा देंगे हम सेंटर में कट। अब ये कट लगाने के बाद आप देख सकते हैं कि ये हमारा गल कॉलर का सेंटर हो चुका है, ठीक है। इसको हम ऐसे रखेंगे। अब दोस्तों हमने जो गला पलटा था उसको लेंगे। तो ये हमने गला पलटा था, तो यहाँ पर ये वाला जो हाला है यहाँ पे उल्टी साइड से हमें इसको ऐसे फंसाना है। और फंसाने के बाद अब देखिए ध्यान से, कॉलर हमारा ये है, इस कॉलर में हमारा देखिए ऐसे रखने के बाद ये वाली साइड का कॉलर हमें लेना है और इसको हम ऐसे पलट देंगे जैसे मैंने पलटा है। और इधर का जो कपड़ा है सिर्फ एक पैर जो हमने फालतू लिया था उतना ही कपड़ा हम इसमें बाहर निकालेंगे और एक पैर के मार्जिन जितना हमने छोड़ा था उस पर सिलाई लगाएंगे और यहाँ पे लाके हल्का सा करेंगे पक्का और फिर इसको बिल्कुल आले के बराबर मिलाते हुए सिलाई लगाएंगे। तो देखिए इसी तरीके से आपको सिलाई लगानी है और एक बराबर मिलाते हुए एक पैर की सिलाई लगाते रहें। अब यहाँ पर जब कंधी आपकी आने वाली होगी तो आपको एक अंदाजे से इसको नाप लेना है। तो देखिए दोस्तों बिल्कुल कॉलर हमारा एकदम बराबर आएगा। अब ये जो मार्जिन है इसको हमें करना है बैक साइड में, ये हमने बैक साइड में कर दिया और इसे सिलाई लगाते हुए आना है।
और फिर इसको एक बराबर फिर एक बराबर कर लेंगे। एक पैर के मार्जिन से यहाँ भी सिलाई लगानी है। और दोस्तों पूरे जो है ना, जो आपका सेंटर है कॉलर का और हाले का, ये दोस्तों बिल्कुल एक इक्वल मिल के आना चाहिए। तो इसको हम ऐसे सिलाई लगाते हुए आएंगे और देखिए बिल्कुल हमारा हल्का सा दोस्तों फ़र्क है, लेकिन ये मिल के आ चुका, इतना चलता है, ठीक है। अब इसको हम एक बराबर ऐसे सेट करेंगे तो जैसे हाफ तक हमने सिलाई लगाई है और इस कॉलर को चढ़ाया है, सेम इधर वाले कॉलर को भी आपको इसी तरीके से जमा लेना है। तो देखिए जहाँ पे हमारा कॉलर उतरेगा वहाँ पे हमें एक बराबर ऐसे रखना है इसको, ठीक है। और ये जो आपका मार्जिन है, ठीक है, यहाँ पर आपकी जो सिलाई आ रही है इस पर हम थोड़ी सी सिलाई लगाएंगे और इसको एक बराबर ऐसे सिलाई लगाते हुए आएंगे, ठीक है। यहाँ से हमें कॉलर को बंद करना है फिनिशिंग के साथ। अब ये देखिए हमारा ये हिस्सा इतना आ गया, इसको हम ऐसे मिलाते हुए यहाँ पर आएंगे, इसे करेंगे पक्का और इसको ऐसे हटा देंगे। तो ये हिस्सा हमारा सिल चुका है। यहाँ पे जो कंगूरा है इसका, ये भी हम कटिंग कर लेंगे अंदर की तरफ, जिससे कि कॉलर पे फिनिशिंग दिखे। आप देखें इसको हम ऐसे पलट के दिखाते हैं तो दोस्तों ये पलटने के बाद कुछ आपका इस तरीके से नज़र आएगा, ये देखिए, ठीक है। ये हमारा पलट गया। सेम आपको इधर भी सिलाई लगा लेनी है, तो चलिए इधर भी सिलाई लगा लेते हैं। तो देखिए जो आपको मैंने वैन पलट के दिखाया था, इसको हम ऐसे लेंगे, ठीक है, इसे हाफ वैन भी कहते हैं हम। इसको एक बराबर ऐसे मिला के अब यहाँ से हमें बिल्कुल किनारे से स्टार्ट नहीं करना, तकरीबन थोड़ा छोड़ के आधा इंच के बाद इस पर सिलाई लगाएंगे और इसको एक बराबर ऐसे बिठाते हुए यहाँ पे हमें सिलाई लगानी है, देखिए। और बिल्कुल इक्वल दोस्तों आपका ये बैठता चले जाएगा, क्योंकि जब कॉलर आप फिनिशिंग से लगाओगे ना तो आपको ज़्यादा नहीं करना, बस नीचे का कपड़े को आपको ऐसे खींचते रहना है और सिलाई लगाते रहना है। इससे क्या होगा दोस्तों, एक बहुत फिनिशिंग में आपका ये कॉलर चढ़ जाएगा। आपको ये कॉलर मैं पूरा दिखा रहा हूँ, देखिए आप इसकी फाइनल जो है सिलाई देखें, ये पूरी सिलाई मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो ये मैं लगाए जा रहा हूँ, देखिए बिल्कुल ऐसा सेट करना है सिंपल, और इस पर सिलाई लगा देना है। इस तरीके से लगाते हुए जब आप बिल्कुल किनारे पे यहाँ पर आएंगे तो इससे भी दोस्तों ऐसे सेट करना है और सिलाई लगा देना है। सिलाई यहाँ पे लगाते हुए जब आप बिल्कुल किनारे पे आएंगे तो हल्का से यहाँ पर इसको पक्का करके इसको ऐसे घुमा लें। अब इसको ऐसे सेट करके दोस्तों इसके कॉलर के बिल्कुल किनारे पे हमें सिलाई लगानी है वो इस तरीके से। और जैसे जैसे हमारा कॉलर घूमेगा दोस्तों वैसे वैसे आप इसके किनारे पे पूरी सिलाई लगाते हुए फिर यहाँ पे घुमाकर थोड़ी आगे तक सिलाई ले आए। फिर इसकी मैं फाइनल लुक आपको दिखाता हूँ और जो कच्चा है इसको भी हम खोल लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे गले की हमारी फाइनल लुक आप देख सकते हैं। अब इसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, गोल्डन कलर के कोई भी बटन आप लें और इस तरीके से दोस्तों इसके सेंटर में लगा दें। इससे क्या होगा, गले की गेटअप और बढ़ जाएगी। तो देखिए मैं यहाँ पे तीन चार बटन यहाँ रख के आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों इस तरीके से आप बटन रख के देखिए गले की यहाँ पे गेटअप हमारी बढ़ जाती है। तो ये आप देखेंगे गला कितना प्यारा लग रहा है और सिर्फ सिंपल कपड़े में हमने गोटे और बटन की मदद से ये आपको बनाना सिखाया है, ठीक है। और ये हमारी लुक इस तरीके से आएगी। तो ये दोस्तों ये हमारा कॉलर बहुत प्यारा इस तरीके से बन जाएगा जब आप मेरी video देख के बिल्कुल सेम इसी तरीके से बना सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये video कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you.